हे स्टूडेंट्स, आज इस tutorial में हम triangle की एक और बहुत इंपॉर्टेंट theorem को प्रूव करेंगे। और ये theorem ये कहती है कि हमारे पास कोई भी triangle हो, कैसी भी triangle हो, उसके तीनों altitudes एक ही पॉइंट पे मीट करते हैं। मतलब कि जैसे ये ए से अगर मैं ये परपेंडिकुलर ड्रॉ कर रहा हूँ, यानी कि ये जो ऑल्टीट्यूड है इस साइड के ऊपर, सी से अगर मैं ये ऑल्टीट्यूड ड्रॉ करता हूँ इसके ऊपर, और बी से ये परपेंडिकुलर यानी कि ऑल्टीट्यूड अगर मैं ड्रॉ करता हूँ इसके ऊपर, तो ये तीनों आपस में एक सिंगल पॉइंट पे एक दूसरे को इंटरसेक्ट करते हैं। और इस पॉइंट को, इस पर्टिकुलर पॉइंट को जहां पे ये मीट कर रहे हैं, इसको हम बोलते हैं Orthocenter. अब proof इसका बड़ा आसान है और इसको प्रूव करने के लिए हम रेफर करेंगे ये theorem जो हम ऑलरेडी प्रूव कर चुके हैं। और ये theorem ये कहती है कि हमारे पास कोई भी एक triangle हो, कैसी भी एक triangle हो, उसके तीनों perpendicular बाइसेक्टर्स, यानी कि जैसे ये BC का ये perpendicular बाइसेक्टर, यानी कि D पॉइंट जो है, D से ये जो लाइन ड्रॉ की है ये इस पर परपेंडिकुलर भी है और ये इसको बाइसेक्ट भी करती है। ऐसे ही इस लाइन के ऊपर E, ये इसका मिड पॉइंट भी है और E से ये परपेंडिकुलर ड्रॉ किया। ऐसे ही F, ये इस साइड का मिड पॉइंट भी है और ये परपेंडिकुलर है। तो ये जो तीनों परपेंडिकुलर बाइसेक्टर हैं ये एक ही पॉइंट पे मीट करते हैं, जिसको हम सरकम सेंटर बोलते हैं। तो ये जो रिजल्ट है, इस रिजल्ट को अब मैं यूज करूंगा, डायरेक्टली इसको यूज करूंगा Orthocenter वाली theorem को प्रूव करने के लिए। और इसका proof बहुत ज़रूरी है आपके लिए देखना, और उसके लिए आप इस लिंक को देख सकते हैं जिसमें ये मैं ऑलरेडी प्रूव कर चुका हूं। यहां मैं इसका रिजल्ट डायरेक्टली यूज करूंगा। तो लेट्स now solve it. लेकिन उससे पहले अगर आपने ये चैनल सब्सक्राइब नहीं किया then it's time to subscribe it. तो इसका proof बहुत आसान है। ये मैंने एक triangle ले ली और सबसे पहले मुझे क्या करना है कि ये ए वर्टेक्स से होते हुए एक लाइन ड्रॉ करनी है जो BC के पैरेलल हो। सिमिलरली ये C वर्टेक्स से होते हुए एक लाइन ड्रॉ करनी है जो AB के पैरेलल हो। एंड सिमिलरली B से होते हुए मुझे एक लाइन ड्रॉ करनी है जो AC के पैरेलल हो। ठीक है, तो ये तीनों लाइंस आपस में कहीं ना कहीं तो इंटरसेक्ट करेंगी। तो एक पॉइंट को मैंने D बोल दिया, एक को E और एक को F। तो सबसे पहले मैं यही लिखूंगा, draw D A E parallel to BC and E C F parallel to A B and D B F parallel to A C. तो ये तीन लाइंस हमने पैरेलल ड्रॉ कर ली, ठीक है, ये बात हो गई। अब इसमें हम एक और बड़ा इंपॉर्टेंट रिजल्ट यूज करेंगे और वो ये है, मैं आपको पहले बताता हूँ कि मेरे पास कोई दो पैरेलल लाइंस हों, ठीक है, तो ये दोनों पैरेलल लाइंस हैं और इनके बीच में कोई भी एक ऐसी लाइन मैं ड्रॉ करूं जिसको ट्रांसवर्सल बोलते हैं, जो इस लाइन के ऊपर 90 डिग्री का एंगल बनाता हो, तो डेफिनेटली वो दूसरी लाइन के ऊपर भी 90 डिग्री का ही एंगल बनाएगा। ये हम लोअर क्लासेस में बहुत बार पढ़ चुके हैं। तो इस रिजल्ट को मैं यहाँ पे बार बार यूज करूंगा। कैसे? देखो, सबसे पहले अब मैं क्या करूंगा, मैं ये क्वाड्रिलेटरल ले लेता हूं डी बी सी ए और मैं ये प्रूव करता हूं कि ये एक parallelogram है। कैसे? देखो, in quadrilateral D B C A, अब इसमें हमें पता है कि डी ए जो है, डी ए ये पैरेलल है बी सी के, ठीक है। कैसे? ये इसको अगर मैं नंबर वन बोल दूं तो ये हो गया फ्रॉम वन, ठीक है, इसको वन बोल देते हैं, इसको टू बोल देते हैं और इसको बोल देते हैं थ्री। तो D A, D A E, D A E ये पूरी लाइन जो है ये इसके पैरेलल थी, तो उसका पार्ट भी तो इसके पैरेलल होगा, ठीक है। सिमिलरली ये और ये, ये भी तो आपस में पैरेलल होंगे, क्योंकि D B F, D B F वो ए सी के पैरेलल हमने खुद ही कंस्ट्रक्ट किया है। ऑल्सो यहां से आ जाएगा D B is parallel to A C, ये कहां से आ गया? फ्रॉम थ्री, ठीक है। तो किसी भी क्वाड्रिलेटरल की ऑपोजिट साइड्स अगर पैरेलल हो तो वो parallelogram होती है। तो यहां से क्या आ गया, this implies D B C A is a parallelogram, ठीक है। और अब हमें ये रिजल्ट भी पता है कि parallelogram की जो ऑपोजिट साइड्स हैं वो आपस में इक्वल होती हैं। तो मेरा अल्टीमेट एम क्या है? मेरा अल्टीमेट एम ये है कि मुझे ये प्रूव करना है कि ए जो है, ए ये डी ए ई का मिड पॉइंट है। इसी तरह सी को मुझे इसका मिड पॉइंट और बी को मुझे इसका मिड पॉइंट प्रूव करना है। तो अभी सबसे पहले मैंने ये प्रूव कर दिया कि डी ए जो है वो बी सी के बराबर है, क्योंकि ये एक parallelogram थी। तो यहां से आ जाएगा this implies D A is equal to B C, ठीक है। तो इस रिजल्ट को मैं यहां पे हाईलाइट करके रख लेता हूं, इसको बोल देते हैं से नंबर फोर। अच्छा, अब मैं बी सी ई ए, मैं ये वाली क्वाड्रिलेटरल लेता हूं। So in quadrilateral B C E A. अब इसमें भी हमें पता है कि बी सी जो है वो पैरेलल है ए ई के, ए ई के पैरेलल है, और वाई फिर से यही because of वन, तो ये आ गया फ्रॉम वन, ठीक है। डी ए ई, तो ए ई डी ए ई का ही पार्ट है, डी ए ई ए ई, तो ए ई जो है वो बी सी के पैरेलल हो गया। और दूसरी तरफ से ये जो बी ए है, ये जो बी ए है ये इसके पैरेलल हो जाएगा, क्यों? क्योंकि ये लाइन इसके पैरेलल थी। ऑल्सो यहाँ से आ जाएगा A B is parallel to E C, ये कहाँ से आ गया? ये आपका आ जाएगा फ्रॉम टू, तो ये आ गया फ्रॉम टू। तो फिर से वही बात, ये साइड इसके पैरेलल, ये साइड इसके पैरेलल, तो ये मेरे पास एक parallelogram बन गई। तो फिर से मैं यही लिखूंगा कि this implies B C E A is a parallelogram. तो अगर ये parallelogram है तो उसका मतलब क्या हो गया, opposite sides equal होंगी, तो यानी कि ए ई जो है उसकी लेंथ जो है वो बी सी के बराबर हो जाएगी, और इसको हम बोल देते हैं से नंबर फाइव। अब नंबर फोर में क्या है कि डी ए बी सी के बराबर, यहाँ क्या है ए ई बी सी के बराबर, तो ये भी बी सी के बराबर और ये भी बी सी के बराबर, तो यहाँ मैं लिखूंगा from four and five D A जो है वो ए ई के बराबर हो गया, तो D A is equal to A E. तो अगर ये डी ए और ए ई आपस में बराबर हो गए, this implies A is mid point of D E. तो ये चीज़ मैंने कंक्लूड कर ली कि ए जो है, ये ए जो है ये डी ई का मिड पॉइंट है। सिमिलरली मैं सी को इसका मिड पॉइंट और बी को इसका मिड पॉइंट प्रूव कर सकता हूं, और उसको प्रूव करने की जरूरत नहीं है। उस केस में मैं सीधा यहां पे बस लिखूंगा ही, तो मैं सीधा ही लिख दूंगा similarly C and B are mid points of E F and D F respectively. तो ये बात हो गई, बी को इसका मिड पॉइंट प्रूव कर दिया, सी को इसका मिड पॉइंट प्रूव कर दिया। और अब मैं क्या करता हूँ, अब मुझे ये पता है, अब उसी theorem से मुझे ये पता है कि मिड पॉइंट पे अगर मैं perpendicular ड्रॉ करूँ तो यानी कि वो इसका perpendicular बाइसेक्टर, इसके मिड पॉइंट पे अगर perpendicular ड्रॉ करूँ तो वो इस साइड का perpendicular बाइसेक्टर, और ए से अगर मैं perpendicular ड्रॉ करूं तो वो डी ई का perpendicular बाइसेक्टर हो जाएगा। तो अगर अब मैं यही काम करूं कि ये मैं अब ये करता हूं कि ए, बी और सी तीनों से मैंने perpendicular ड्रॉ किए, तो ये इस पे perpendicular, ये इस पे perpendicular और ये इस पे perpendicular, तो ये तीनों क्या हो गए, ये इसको चलो इस पॉइंट को हम ओ बोल देते हैं, ये जहाँ पे तीनों मिल रहे हैं आपस में इसको हम ओ बोल देते हैं। तो अब perpendicular बाइसेक्टर वाली जो theorem थी उसके हिसाब से ये तीनों perpendicular बाइसेक्टर जो हैं ये आपस में एक ही पॉइंट पे मीट करेंगे। अगर अभी भी clear नहीं हो रहा तो मैं आपको ऐसे समझाता हूँ। ये मैं यहाँ से इसको डिलीट कर देता हूँ, ये इसको डिलीट कर देता हूँ और इसको भी डिलीट कर देता हूँ। तो अब आप देखो ये वही वाली theorem हो गई जो मैंने आपको बताया था कि ये perpendicular बाइसेक्टर, ये perpendicular बाइसेक्टर और ये भी perpendicular बाइसेक्टर, तो ये तीनों एक ही पॉइंट पे मीट करेंगे, वो वाली theorem हो गई। ठीक है, चलो इसको हम वापस ले आते हैं अब। तो अब हमने यहाँ पे क्या किया, हमने ये बी से perpendicular बाइसेक्टर, सी से और ए से perpendicular बाइसेक्टर तो ड्रॉ किए, लेकिन हमने उनकी लेंथ थोड़ी लंबी कर दी कि बी से जो perpendicular बाइसेक्टर है इसको मैं यहाँ से आर तक ले गया, ठीक है, सी से जो था उसको मैं ये एस तक, इस पॉइंट तक ले गया और इसको मैं टी तक ले गया, ठीक है। तो कोई इसमें हर्ज नहीं है, लेकिन हमें ये पता है कि ये तीनों एक ही पॉइंट ओ पे इंटरसेक्ट करेंगे। तो मैं यहाँ लिखता हूँ कि draw perpendicular bisectors B R, C S and A T on sides D F, E F and D E respectively. So we know, we know that perpendicular bisectors of a triangle are concurrent. तो ये रिजल्ट हमें ऑलरेडी पता है कि ये कॉन्करेंट होते हैं तो ये ओ पॉइंट पे मीट करेंगे। लेकिन अब वही बात के ये मेरे पास दो पैरेलल लाइंस और ये बीच में एक perpendicular, जो इस पे perpendicular तो इस पे भी perpendicular होगा। तो अब मुझे ये पता है कि डी बी एफ जो है वो ए सी के पैरेलल है। तो अगर ये इसके ऊपर perpendicular है, ये बीच वाली लाइन इसके ऊपर perpendicular है, तो वो इस पे भी perpendicular हो गई, राइट। तो यहाँ से अब मैं ये लिखूंगा, now B R is perpendicular on D B F, right. This implies, this implies B R is perpendicular on A C as well. Why? उसको हम यहां लिख देते हैं, because D B F is parallel to A C, ठीक है। सिमिलरली ये जो लाइन है ए टी वो इसके ऊपर perpendicular और ये इसके पैरेलल, तो ये यहाँ पे भी perpendicular. और सिमिलरली ये जो सी एस है ये इस लाइन के ऊपर perpendicular, तो ये दोनों आपस में पैरेलल लाइंस हैं, तो ये यहाँ पे भी perpendicular होगी। तो मैं डायरेक्टली लिख रहा हूँ, similarly A T is perpendicular on B C and C S is perpendicular on A B. तो यही तीनों रिजल्ट हमें चाहिए थे, ये तीन रिजल्ट हमें चाहिए थे कि ए टी इस साइड के ऊपर ऑल्टीट्यूड, सी एस इसके ऊपर ऑल्टीट्यूड और बी आर इसके ऊपर ऑल्टीट्यूड, और ये तीनों ऑल्टीट्यूड जो हैं वो एक कॉमन पॉइंट ओ से ही होके निकल रहे हैं। और यहाँ अब मैं लिखूंगा since O is the common point of intersection of three altitudes, this implies altitudes are concurrent. और यही हमें प्रूफ करना था। तो बस सिंपल सा ही प्रूफ है कि आपको perpendicular Bisector वाली theorem जो है उसका proof सीधा ही अप्लाई करना है और वहीं से ही डायरेक्टली कंक्लूड हो जाता है कि जो तीनों अंदर छोटी वाली triangle के, क्योंकि अल्टीमेटली तो हम छोटी वाली triangle की बात कर रहे हैं, तो छोटी वाली triangle के जो तीनों Altitudes हैं वो भी कॉन्करेंट हैं और एक ही पॉइंट पे मीट करते हैं, right. Now if you really like this tutorial और आपको बड़े अच्छे से समझ में आया है, then it's time to share it with your friends and your classmates. So that's it from this tutorial. Keep watching Mathemafia.